दुनिया में करीब सो करोड हिंदू हैं और मुस्ती लोग ये समझते हैं कि पूजा पाठ मंदिर जाना ही इसका मूल आधार है दूसरे धर्म के लोग भी इसके बारे में यही समझते हैं पर जो असली हिंदू होगा ना असली सनातनी होगा जो इसकी साइंस को जानता होगा वो ऐसा बिलकूल नहीं कहेगा इसकी साइंस क्या है वो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा इसकी साइंस इतनी गहरी है कि दुनिया भर के बड़े-बड़े क्वांटम फिजिसिस्ट, मौडर्न साइंटिस्ट ने हिंदूइजम के वेद उपनिशत पड़े हैं, अध्यन किया है जिसमें अलबर्ट आइंस्टाइन से लेके नील्स भोर, एर्विन्स क्रोंडिंगर, वर्णर हाइजनबर्ग और निकोला टेसला का नाम भी आता है इन्होंने अपने टाइम में वेदांता फिलोस्फी पढ़ी थी हिंदूइजम का असली नाम है सनातन धर्मा धर्मा का मतलब यहाँ पर रिलिजन से नहीं है, धर्मा का मतलब यहाँ पर है नियम, कुछ लॉज, उन लॉज के बारे हैं बात कर रहा है जो फिजिकल नहीं है बट उनके हिसाब से सबकी लाइफ गवर्न होती है हिंदूइजम तो नाम इसले पढ़ गया क्योंकि यह दुनिया की सबसे पुरानी सब्विता से शुरू हुआ था, इंडर्स वैली सिविलाइशन, सिंदू खाटी सब्विता, जो की एक नदी के किनारे थी जिसका नाम था सिंदू, सिंदू नदी और क्योंकि यहां रहने वाले लोग हिमालिया और इंडू सागर, इंडी नोशन के बीच में जो लोग रहते थे, उनको बाहर वाले लोगों ने हिंदू बोलना शुरू कर दिया, तो वहां से नाम पढ़ गया हिंदू, हिंदूइजम अब इसकी खास बात क्या है, इसकी खास बात यह है, कि अगर तुम दस हिंदूओं का खड़ा करतोगे और उनसे पूछो हुए कि भाई, तुम किस चीज में बिलीव करते हो, तो आपको दस अलग-अलग जवाब मिलेगे, different for every person क्यों क्योंकि कोई भी इसका एक single founder नहीं है, like other religions, इसमें कुछ लोग किसी चीज में मानते हैं, कुछ लोग किसी चीज में मानते हैं, different different cultures हैं, geographical locations के हिसाब से भी यह differ करता है इस सब के बावजूद भी Hinduism में एक common विचारधारा है, और वो बड़े ही beautiful तरीके से तीन चीजों को समझाती है, God कौन है, individual कौन है, और यह world क्या है, तो वो ऐसे है कि एक ब्रामन होता है, ब्रामन, इसको जाती वाला ब्रामिन मत समझना, वो अलग है, वो कास्ट है, और ब्रामा भी मत समझना, creator, वो भी अलग है, B-R-A-H-M-A-N, एक ब्रामन होता है, all-pravading energy, जो सब कुछ है, वहीं से सुरुवात है और वहीं से अंत है, वो ना कभी आया और ना कभी गया, वो हमेशा है, true reality of things, यह shapeless है, bodiless है, genderless है, colorless है, it cannot be described, it can only be experienced, तो यह है ब्रामन, परमातमन, अब इस ब्रामन की eternity को समझने के लिए एक शलोक है, संस्कृत में, ओम पुर्ण मदम, पुर्ण मिदम, पुर्णात पुर्णम उद्चेते, पुर्णस्य, पुर्ण मादाय, पुर्ण मेवाव सीशेते, इसका simple मतलब है, infinite has already existed, it will continue to exist, and from that infinite, even if infinite is taken out, it remains infinite, मतलब वो infinite है, अनन्त है, उसमें से अगर infinite भी निकाल दोगे, तो भी वो infinite ही रहेगा, अनन्त ही रहेगा, ये है ब्रामन, परमातमन, अब इस ब्रामन में से, इस परमातमन में से निकलते हैं, छोटे छोटे टुकडे, जिसे बोलते हैं आत्मन, जो आप में है, मुझ में है, पश अब ये आत्मन एंटर करता है माया में, माया मतलब प्रकर्ति, भ्रामन सोर्स ओफ क्रियेशन है और प्रकर्ति प्रिमोडियल मैटरन एक्टिवेटिटिंग एनरजी है, यानि कि नेचर और क्रियेशन इटसेल्फ, पुरुष प्रकर्ति, शिव शक्ति, कॉस्मिक फादर, कॉ ब्रामन से माया निकली है, ब्रामन इंफैनाइट है, माया भी इंफैनाइट है, पुरुष इंफैनाइट, प्रकर्ति भी इंफैनाइट, प्रकर्ति भी इंफैनाइट, अनन्त से ही अनन्त निकलता है, और इट स्टिल रिमेंस इंफैनाइट, तो ब्रामन इंफैनाइट, और ये body एक car की तरह है एक car नहीं चल सकती without the driver समझे रहें similarly इस body नहीं चल सकती without the atman आपने पढ़ा होगा energy can neither be created nor be destroyed it can only convert from one form to another ये वही ये energy है वही आत्मन है जब ये माया में या प्रकरती में एंटर करती है तो ये matter acquire कर लेती है body acquire कर लेती है आत्मन is surrounded by physical structure called body अब आत्मन अपने आपको reveal करती है consciousness के थुरू चेतना के थुरू और ये consciousness या चेतना interact करती है body के साथ body interact करती है माया के साथ और ये interaction होता है तीन तरीकों से या सात्विक गुनों से या राजसिक गुनों से और या तामसी कुनों से हर interaction में करम जनरेट होता जाएगा अच्छा सोचोगे अच्छा करोगे तो positive करम जनरेट होगा और बुरा करोगे बुरा सोचोगे तो negative करम जनरेट होगा अब ये जो आत्मन है energy है इसके लिए इस लोग है जो गीता में क्रिशन ने बोला है नैनम चिद्धन्ती शस्त्राणी नैनम दहती पावकव नचैनम कलद यंते आपो ने सोशेती मारूत ना शस्त्र आपको काट सकता है ना अगनी आपको जला सकती है ना जल आपको गीला कर सकता है और ना ही हवा आपको सुखा सकती है आत्मा अमर है, अजर है, सरवग्य है, सनातन है जिस तरह से हम कपड़े बदलते हैं उसी तरीके से आत्मा एक शरीर छोड़ कर नया शरीर धारन कर लेती है और जब यह आत्मन माया में एंटर करता है तो इस माया के अंदर आपका cycle स्टार्ट हो जाता है करम का, मतलब इस rectangle के अंदर लिखा हुआ है, law of karma मतलब आत्मन ने यहां पर अंटर किया और उसका करम cycle स्टार्ट हो गया यहाँ से यह आत्मन ने माया में अंटर किया यहां पर जनम हुआ बर्थ, डिजीज, ओल्डेज, डेथ ये चलता रहेगा बार बार जनम होता रहेगा बार बार मरते रहेंगे ये इसकी कोर फिलोसफिय है अब जिस तरीके से फेस्बुक के सर्वर होते हैं वो सब कुछ रिकॉर्ड करते हैं कहां से आया, कितने बजे आया क्या क्लिक किया, क्या लाइक किया क्या कमेंट किया क्या लाइकर केन लाइक किया ये सारी चीजें वो जैसे वो रिकॉर्ड करता है इसी तरीके से माया में इन्विजिबल सर्वर्स लगी होते हैं जो हर चीज को नोट कर रहे हैं, cosmic registers में, आपका एक एक करम नोट होता है, registers में चड़ता जाता है, positive और negative का balance बनता चला जाता है, जब शरीर की मृत्यू होती है, उस समय आत्मा का जो भी विचार रहता है, और उसके करम कैसे थे, उसके हिसाब से अगला जनम decide होता है, अब देरा six categories जिसमें जनम होता है, और ये evolution के हिसाब से हुआ है, अब छे तरीके की reality हैं इस three dimensional world में, पहली है aquatic, सारे पाने वाले, दूसरी है insects and reptiles, रेंगने वाले छोटे कीडे मुकोडे, तीसरी है plants, चोथी है animals, पाँचमी है birds और छटी है humans, अब सनातन धर्मा ये belief करता है, सनातन का मतलब है eternal, timeless, उसमें ये belief है कि जो humans हैं, सिर्फ वो ही करम generate करते हैं, क्योंकि जो कीडे मुकोडे हैं, या फिर कुता बिल्ली हैं, वो सिर्फ instincts के हधार पे काम करते हैं, उनका करम generate नहीं होता है, उनका करम count नहीं होता है, तो negative करम generate करोगे तो नीचे के जोनिया मिलेंगी, नीचे के realities मिलेंगी, और नीचे सिर्फ कोई करम generate नहीं हो सकता है, ये हिंदुईजम के basic thoughts हैं और प्रम्मा विश्णु में इस तो अभी तक आई भी नहीं जो लोग सोचते हैं कि हिंदुईजम उसका मतलब सिर्फ मंदिर जाना पूजा करना है भक्ती करना है इसकी पीछे की science क्या है उसको जानो और ये सबसे पुराना religion होने के बावजूद भी आज तक इसी लिए खड़ा है क्योंकि ये सनातन है, timeless है इसको कोई मार नहीं सकता कितनी भी कोशिश कर लो इसको मारने के फिर से उठके खड़ा हो जाएगा क्योंकि ये तो सिर्फ एक विचार है और यही एक reason है कि ये आज तक भी जिन्दा है बाकि कितने धरम आये और खतम हो गए बट ये आज भी सबसे पुराना होने के बावजूद भी सो करोड लोगे से follow पक्ते है चलो आगे बढ़ते हैं अब आत्मा के करम के हिसाब से अगला जनम मिलता है तो अब जो human life मिली है इसमें अच्छे करम कर लो वरना नीचे जाओगे अपना कार्मिक बैलन्स उधार लो और नीचे जाओगे तो किवल बुरे करम खतम होते जाएंगे नए करम अन नहीं हो सकते तो कि choices नहीं है और अगर आत्मा के करम अच्छे हैं तो आपको ये central philosophy समझ में आएगी तो कुछ knowledge acquire करने के बाद और कुछ scriptures पढ़ने के बाद आपको ये समझ में आएगा कि आप एक cycle में फस गए हैं आपकी destiny कहा है तब आप पूरी power लगाएंगे इस cycle से बाहर निकलने के लिए और ultimately मोक्ष attain करने के लिए आत्मा है और ये realization हो जाता है कि आत्मा ही परमात्मा है अद्वैत विदामता के according तद्वम असी दैट दो आठ मतलब आत्मन is ब्रामन आत्मा ही परमात्मा है उसी का हिस्सा तो है वही तो है और मोक्ष अगर मिल गया तो आप वापस चले जाएंगे ब्रामन के पास जहां से आप आए थे परमात्मन के पास which is the reality of all human beings बट हर कोई इस चीज के लिए aware नहीं हो सकता जो aware नहीं हो सकता उनके लिए endless cycle of birth-death birth-death चलता रहेगा अब ये क्यों हो रहा है because this संसार this world is a maya temporary material reality which confuses आत्मन ये maya आत्मा को confuse कर देती है और ये temporary material reality है ये सच्चाई नहीं है maya का मतलब है that which is not जो है नहीं और जो लोग इसे नहीं समझ पाते वो राजसिक और तामसिक कर्मों में बंद जाते हैं और ultimately कोई मुक्ती नहीं मिलती होने अब एक तरफ तो ये चल रहा है दूसरी तरफ ये universe खुद से create होता है nurture होता है और destroy होता है this has been discovered by 21st century scientists big bang, universe expansion and then big crunch बट ये knowledge तो हिंदुआ ने 10,000 साल पहले निकाल दी थी कि universe create होगा expand होगा और ultimately destroy हो जाएगा again create होगा expand होगा और ultimately collapse हो जाएगा माया हिस्सा है इस universe के बनने, बढ़ने और बिगडने का संसार, माया जो इस ब्रहमांड के अंदर है वो चार cycles के अंदर चल रहा है सत्यूग, तरेता यूग, द्वापर यूग, कल्यूग जिसकी ratio 4 is to 3, is to 2, is to 1 की है कि जितना time कल्यूग का लगेगा उससे 4 गुना सत्यूग का होगा 3 गुना त्रेता का होगा और 2 गुना द्वापर का होगा अब ये चक्रियां चल रही है इन चक्रियों के अंदर आत्मन की चक्रियां चल रही है life and death की, life and death, life and death, life and death तो दो चीज़ continuously इसके अंदर साथ की साथ चल रही है बड़ा यूगा साइकल चल रहा है यूनिवर्स बन रहा है, बढ़ रहा है, बिगड़ रहा है और साथ की साथ माया के अंदर आत्मन के साइकल चल रही है एक और अच्छी information में आपको दे रहता हूं कि 2012 में ये कलियूगा खतम हो चुका है और हम दुबारा से द्वापर, त्रेता और सत्यू की तरफ जा रहे है और जो ये टाइम है, 2012 से 2032 का ये अवेकनिंग का टाइम है जिसके अंदर इस प्लानेट के ऊपर consciousness के अंदर बहुत तगड़ा shift आ रहा है बट ultimately हम सब एक हैं यही एक reason है कि कभी भी Hinduism ने किसी को convert नहीं किया क्योंकि वो जानते थे convert क्या करना सब एक ही तो है चाहे वो माने किसी भी चीज़ को बट truth को change नहीं किया जा सकता वो एक ही है तो simply ये बोल रहा है कि आपकी life आपके करम पर depend करती है जैसे करम करोगे उसके हिसाब से आपको result मिल जाएंगे अब इस concept के similar terms पर एक movie बनी है जिसका नाम है matrix जिसमें इस reality को ही question कर दिया कि real क्या है जिसके अंदर neo जिसका मतलब है one N-E-O-O-N-E Morpheus Neo को यही समझा रहा है पूरी movie में कि तुम एक endless cycle के अंदर फस गए हो तुम matrix में फस गए हो माया में फस गए हो और इस cycle से निकलना है तो जब Neo enlightenment achieve करता है वो गोलियों को रोग देता है अपने तरफ आते हुए सब कुछ कर देता है वो पता नहीं ऐसे ऐसे चीज़े करता है जो humanly possible ही नहीं है जो या तो Krishna ने अपने time में की थी या राम ने अपने time में की थी और इस concept को समझने के बाद जब आप वो matrix movie देखेंगे तो आपको और clearly समझ में आएगा कि यह concept भी और वो movie भी तो एक Sanskrit में saying है Brahman Satya Jagat Mithya means Brahman is real and this world which you experience through your senses is just myth तो जिस दिन आपको यह आत्मा का बोध हो गया उस दिन आपको मोक्षटेन हो गया आपके यह सारे के सारे भरम तूट जाएंगे और आप समझ जाओगे कि आपके अंदर ही है वो भरामन आपके अंदर ही है वो परमात्मन एहम ब्रहमासमी जो सिखाया जाता है वो यह है कि तुम ही हो ब्रामन तुमारे अंदर ही है सब कुछ उसे कहां बाहर डूनर बाहर नहीं मिलेगा वो अंदर ही मिलेगा तो इसकी समरी क्या है इसकी समरी है that you are a spiritual being having a temporary human experience here on earth मतलब आप एक spiritual being है और temporarily इस धरती पे एक इनसानी रूप में अपने जीवन को जी रहे है आप किसी race के नहीं हो किसी देश के नहीं हो किसी भेश के नहीं हो you are just a part of that ब्रामन अब मैं चाहता हूँ कि आप हर किसी को जगाएं हर किसी के साथ इस वीडियो को share करें और आपको क्या लगता है इस वीडियो के बारे में और इस philosophy के बारे में प्लीज कमेंट करके मुझे बताएं अगर किसी चीज़ पर आपको doubt है तो मैंने description में link दिये हैं आप उन पर जाके further research कर सकते हैं अगर इस वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज इसे like करें चैनल को subscribe करना बिलकुल मत भूलें क्योंकि मैं similar type का content इस channel पर लाता रहूँगा और सोए होए लोगों को जगाता रहूँगा